इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Hynoz Nasal Drops एक दवा है जिसका उपयोग सामान्य सर्दी या फ्लू, हे फीवर और अन्य एलर्जी के कारण नाक बंद यानी कि बंद नाक के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक की भीड़ और रुकावट को दूर करने के लिए आपकी नाक में रक्त वाहिकाओं को सिकोड़ता है। Hynoz Nasal Drops का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार ही किया जाना चाहिए। यह केवल अस्थायी राहत प्रदान करता है, इसलिए इसे अधिक बार या अनुशंसित से अधिक समय तक उपयोग न करें। आमतौर पर आपको इसका उपयोग करने से पहले अपनी नाक को धीरे से फूंकना चाहिए। दवा को दूसरे में लगाते समय एक नथुने को बंद रखना चाहिए और फिर यह सुनिश्चित करने के लिए जोर से सूंघना चाहिए कि यह नाक में गहराई तक पहुंच जाए। फिर दूसरे नथुने के लिए दोहराएं। यह बहुत जल्दी राहत देता है और कई घंटों तक चल सकता है। यदि आप इस दवा का उपयोग बहुत बार या बहुत लंबे समय तक करते हैं तो यह आपके लक्षणों को सुधारने के बजाय और खराब कर सकती है। सबसे आम दुष्प्रभाव नाक और गले में जलन, स्थानीय जलन, मतली, सिरदर्द और सूखी नाक हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपका डॉक्टर इन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। यह आमतौर पर एक सुरक्षित दवा है, लेकिन इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से किसी भी स्वास्थ्य समस्या के बारे में बात करें, जैसे कि आपको हृदय की समस्याएं या उच्च रक्तचाप यानी कि उच्च रक्तचाप या अतिसक्रिय थायराइड ग्रंथि या ग्लूकोमा या प्रोस्टेट का बढ़ना। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप सुरक्षित हैं, अपने डॉक्टर को अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।